Hello guys everyone, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं my YouTube channel the Mughal Heaven. Mughal Heaven में आप लोगों का स्वागत है। तो 5 दिन से लगातार कंटिन्यू बारिश हो रही है और ये देसी adenium तो मैंने बाहर छोड़े और बाकी के जो adenium हैं वो हमने कल शेड में रख दिए। 3 दिन तक तो वो भी बारिश में ही रखे रहे, लेकिन अब हमने कल उनको उठाकर रख दिए क्योंकि वो ग्राफ्टेड थे और उनका जो था वो गलने का ख़तरा था। इस वजह से हमने उन ग्राफ्टेड adenium को सारे शेड के अंदर रख दिए और ये जो देसी है ये यहाँ छोड़े हुए हैं। तो 5 दिन से कंटिन्यू बारिश हो रही है, बस बाई चांस थोड़ी बहुत देर को रुकती है 5-10 मिनट के लिए और फिर पड़ने लगती है और पूरी रात पड़ती है और पूरा दिन पड़ती है और आज भी पूरी रात पड़ती रही है। अभी सुबह में भी पड़ रही थी, लेकिन अब थोड़ी देर के लिए बंद हुई है इस टाइम पर। तो मैंने कहा कि चलो अब ज़रा गार्डन में घूम के आते हैं। तो साथियों, अब ये देखिए यहाँ कितने प्यारे ये adenium हो रहे हैं और ये देसी adenium जो है इनको कम नुकसान होता है बारिश से और इनकी कलियां भी कम गिरती हैं। यानी इनकी जो टिप्स है, ये टिप्स के अंदर पानी नहीं भरना चाहिए। अगर टिप्स में पानी भर गया तो ये भी गिर जाएंगी और अगर टिप्स में नहीं भरा तो ये कलियां खिल जाती हैं। लेकिन शर्त एक और भी है कि धूप नहीं पड़नी चाहिए इनके ऊपर। अब ये बारिश में रही हैं, अब अगर इनके ऊपर धूप पड़ जाएगी तो ये फिर काली पड़ के गिर जाएंगी। धूप से बचाना पड़ता है। और आप एक ही मौसम में रहें, चाहे ये धूप में रहें तब ये अच्छी खिलती हैं और चाहे ये छाँव के अंदर रहें तब भी अच्छी खिलती हैं। और दोनों मौसम एक साथ जब मिलते हैं, ठंडा और गर्म, तब ये ज़्यादातर काली पड़ के गिरती हैं। लेकिन जो फूल खिल चुके हैं ये सब बारिश से ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए सब बेकार हो रहे हैं फूल, ये इस तरीके से सब बेकार हो जाते हैं। ये देखिए। और ये हमारा नीला केन तो बहुत ही प्यारा हो रहा है। बारिश के पानी को ये बहुत एंजॉय कर रहा है और ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ इसकी हो रही है और इसका कोडेक्स भी काफ़ी हेल्दी और मोटा हो गया है। और बाकी के adenium, ये मैंने जो बेबी adenium थे इनके पॉट को हमने सबको झुकाकर इस तरीके से टेढ़े कर कर के रख दिए हैं। ये देखिए, ये सब टेढ़े करे रखे हुए हैं ताकि इनके अंदर पानी ठहरे ना। और कुछ adenium इधर भी हमने ये देखिए टेढ़े करके रखे हुए हैं।
ये गमले इस तरीके से झुका के रख दीजिए आप, तो आपका adenium जो है वो बारिश में भी रखा रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस इसके पोट में रूट के अंदर पानी रुकना नहीं चाहिए, भरना नहीं चाहिए। अगर इसके अंदर पानी 2 घंटे भी भर गया तो ये इसके गलने के चांस बन जाएंगे। ये भी टेढ़ा करके रख दिया है मैंने, देखिए ये ग्राफ्टेड है, तो इस वजह से मैंने इन दोनों प्लांट, ये दोनों प्लांट ग्राफ्ट है और इस वजह से इनको मैंने झुका के रखा है। और ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, ये प्लांट बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी के साथ इसका कोडेस मोटा हो रहा है। और ये रूट देखिए, यहाँ से ये सीधा था, ये यहाँ से अंदर थी, पोट के अंदर था, ये यहाँ से इतना हिस्सा ये पोट के अंदर था, लेकिन इतनी तेज़ी से ये मोटी हुई कि इसने सारी मिट्टी बाहर अंदर से निकाल दी और ये बाहर को निकल के आ गया। और ये रूट कितनी मोटी हो गई है, ये देखिए, ये मोटी रूट हो गई है और पूरे adenium को टेढ़ा करके एक साइड में कर दिया इसने। बहुत ही प्यारा ये बहुत तेज़ी के साथ ये मोटा हुआ है और भी नीचे अंदर मोटा होगा। ये ऊपर को निकल के आ रहा है। अगर ये ऊपर ना निकलता, साइडों में बढ़ता, तो ये गमले को तोड़ देता। यानी इसने भी मट्टी को बाहर निकाल दिया सारी। तो मैंने मट्टी इसके अंदर से निकाल के और अलग करी है, नहीं तो ये मट्टी यहाँ तक थी और फूल गई थी मट्टी सारी, और ये सारा कोडेज जो था वो बाहर निकल के आ गया। और यानी ये रूट है, कोडेज क्या, कोडेज तो ये इसका ऊपर होता है, लेकिन ये रूट इतनी ज़्यादा तेज़ी से मोटी हुई है। adenium की ज़्यादातर एक ही दो रूट मोटी होती हैं। adenium जो टेढ़ा होता है, हमने तो इसको सीधा लगाया, सारे adenium ये देखिए, ये भी सीधा लगाया देखिए, और ये रूट मोटा हो गया, तो इस वजह से इस रूट ने इस adenium को इधर को झुका दिया और टेढ़ा हो गया ये। तो ये वजह होती है। adenium तो ज़्यादातर सीधे ही लगाए जाते हैं, लेकिन ये अपने आप रूट मोटा होके अपना शेप दूसरा ले लेते हैं और ये टेढ़े हो जाते हैं। लेकिन ये ऐसे भी खूबसूरत लगते हैं, ऐसे भी बड़े सुंदर लगते हैं और बहुत प्यारा प्लांट है ये। और इसके लीव्स में कुछ फ़र्क है, और इसके लीव्स बहुत पक्के और बड़े टाइट किस्म के लीव्स हैं इसके। और है वैसे ये भी देसी, लेकिन कुछ अलग सा है और प्लांटों के हिसाब से। और फूल इसका वैसे ही देसियों की तरह आता है, जैसे देसी में आता है वैसे ही आता है। बहुत ही ज़बरदस्त प्लांट है ये, और ये 1-2 साल के अंदर बहुत हैवी किस्म का प्लांट बनेगा। और इसको हम ग्राफ्ट वगैरह नहीं करेंगे, इसको देसी ही रखेंगे, क्योंकि ये बहुत अच्छा बुशी है, इसके अंदर ब्रांचें भी काफ़ी हैं। और जब प्रून कर देंगे इसको, इसकी प्रूनिंग हम नवंबर के अंदर कर देंगे तो ये और ज़्यादा बुशी हो जाएगा। और इस प्लांट पे काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा। बहुत अच्छा प्लांट ये चल रहा है और ये मोटा बहुत तेज़ी से साथ हो रहा है, इस वजह से इसके ऊपर हमें पूरा ध्यान देना पड़ेगा। और ग्राफ्टेड वगैरह नहीं करेंगे, इसको ऐसे रखेंगे प्लेन।
देसी adenium के जो फूल हैं वो भी बड़े सुंदर लगते हैं और उसमें फूल जो हैं वो बहुत अधिक आते हैं, यानी पूरा प्लांट फूलों से भर जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा फूल आते हैं ग्राफ्टेड के हिसाब से। ग्राफ्टेड में इतने फूल नहीं आते हैं जितने देसी में आते हैं। तो देसी प्लांट इसलिए ज़्यादा अच्छा लगता है कि इसके अंदर फूल बहुत ज़्यादा आता है। अब ये प्लांट हमने कुछ यहाँ रख रखे हैं, ये देखिए, ये हमने जो ग्राफ्ट किए थे, ये 4 प्लांट ग्राफ्ट किए थे, तो ये ग्राफ्ट करे हुए रखे हैं। ये भी ऐसे ही रखे रहेंगे जब तक इनके अंदर से फुटाव नहीं आ जाएगा। और ये जो पुराने ग्राफ्टेड थे हमारे बेबी adenium, ये भी हमने यहीं रख रखे हैं क्योंकि इनको भी बारिश से बहुत ज़्यादा ख़तरा है। तो बहुत अच्छे प्लांट बन के तैयार हो गए हैं ये, और एक दो में फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। इस वजह से हमने इनको यहाँ शेड के अंदर ही रखा है, इनको ज़्यादा बारिश नहीं देंगी। जो ग्राफ्टेड और बहुत अच्छे किस्म के adenium हैं, इनके फ्लावर भी बहुत प्यारे हैं, वो सारे हमने यहाँ रख रखे हैं। और ये हमारा जो अरेबिकम थाईसोको प्लांट है, इसको भी बहुत ख़तरा होता है बारिश के पानी से। बारिश तो इसको बहुत पसंद है, लेकिन कंटिन्यू बारिश में रखना इसके लिए सही नहीं है। और महंगा प्लांट है ये काफ़ी महंगा है। अगर हम इतना बड़ा प्लांट भी अगर हम मंगवाते हैं इतने बड़े कोडेस का, तो कम से कम 7-8 हज़ार का ये हमें मिलेगा, क्योंकि बहुत हैवी इसके जो कोडेस हो चुका है। और ये हमारे पास लगभग 3 साल का हो गया है, अभी तक इसके अंदर फ्लावरिंग नहीं है। लेकिन हमने इसके अंदर पोटास अब के दी थी, 05234 दी थी शायद इसके अंदर, तो अभी कलियाँ नहीं आई क्योंकि बारिश के पानी से वो सारा जो हमने मटेरियल इसमें डाला था फर्टिलाइज़र, वो बारिश के पानी से सब धुल के और ड्रेनेज होल से बाहर निकल गया है। तो इस वजह से सारे adenium में हमें ये देखिए, बाकी के सारे ये adenium रखे हुए हैं हमारे ये इस साइड में, और ये सारे ग्राफ्टेड हैं। और यहाँ फ्लावरिंग भी काफ़ी अच्छी हो रही है और जो बड्स वगैरह हैं वो यहाँ गिरेंगे भी नहीं। अगर यहाँ आप प्लांट को रख देंगे शेड के अंदर तो आपके जो बड्स हैं वो नहीं गिरेंगे। ये देखिए सारे प्लांटों में फ्लावरिंग वगैरह हो रही है इस तरीके की। जो यहाँ शेड के अंदर रख देंगे आप, अब ये इसके अंदर सारे ब्रांचों के अंदर बड्स भरे हुए थे, लेकिन बारिश के पानी ने सारे बड्स जो थे वो गिरा दिए। इसलिए अब हमने कल से इसको शेड के अंदर रखा है। अब ये जब तक अच्छी तरीके से बादल नहीं खुलेगा, यानी बारिश नहीं रुकेगी, तब तक हम इसको बाहर नहीं निकालेंगे, ये यहीं रखा रहेगा। सारे प्लांट हम इसको अब यहीं रखेंगे क्योंकि बारिश कंटिन्यू हो रही है मुस्तकिल। अगर रुकती है तो मुश्किल से आधे घंटे के लिए, वो भी 3 दिन से तो बिल्कुल रुकी नहीं है। आज थोड़ा रुक रुक के हो रही है तो कोई नहीं है। आज अगर रुक रुक के हो रही है, जब तक हमारा बिल्कुल से बादल नहीं खुल जाते हैं तब तक हम इन adenium को सारे खेत में ही रखेंगे। और इनको अब हम फर्टिलाइज़र भी जब ही देंगे जब मुझे इत्मीनान हो जाएगा कि अब बारिश नहीं होगी, तब हमने इसमें पोटास फर्टिलाइज़र देना है। क्योंकि जितना भी हमने फर्टिलाइज़र इसमें पोटास और ये 05234 वगैरह दी थी, वो सारी धुल गई है पानी से बारिश के और सब ड्रेनेज होल से निकल गई है। तो ये फिर से पॉट हमारे खाली हो चुके हैं और फिर इसके अंदर बोन मील वगैरह भी हमें दोबारा देनी पड़ेगी, तब जाके ये हमारे प्लांट दोबारा से सर्वाइव करेंगे और फ्लावरिंग भी अच्छी करेंगे। क्योंकि हैवी फ्लावरिंग करने वाला जो प्लांट है तो इसको फर्टिलाइज़र भी उसी हिसाब से चाहिए कि ताकि फूल हमारे ज़्यादा आएँ। जो हैवी फ्लावरिंग करते हैं प्लांट तो उनके अंदर फर्टिलाइज़र की भी मिकदार बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब पौधा ग्रोथ अच्छी करेगा तभी फ्लावरिंग अच्छी होगी। और इसके अंदर तो सारा ये जो बारिश के पानी से पॉट धुल चुके हैं, इस वजह से हमें दोबारा इसके अंदर बोन मील, नीम की खली और या वर्मी कंपोस्ट मिलाएंगे या हम काउडन वगैरह मिलाएंगे, तो इस टाइप की खाद भी हम देकर और फिर इनको दोबारा से इसके अंदर पोटास देंगे कुछ प्लांटों में और कुछ प्लांटों में 0-52-34 देंगे, ताकि हमारे फूल जो हैं वो नवंबर तक इनकी फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। अभी 2 महीने हैं इसकी फ्लावरिंग के, और 2 महीने में बारिश अगर रुक जाए, इस महीने में रुक जाया करती थी बारिश इन दिनों में, लेकिन अभी तक नहीं रुकी है और लग रहा है मौसम विभाग बता रहा है कि अभी और कुछ दिन ऐसे ही रहेगा मौसम। इस वजह से अब हमने इनको शेड में ही रखा है और जब तक बारिश नहीं खुलेगी जब तक हमने इनको फर्टिलाइज़र देंगे और इनको शेड के अंदर ही रखेंगे। जो हमारा अगला काम होगा वो इनके जब धूप अच्छी तरीके से निकल आएगी, बारिश नहीं होगी, तब इनके अंदर हम फर्टिलाइज़र देना शुरू करेंगे। तो पहले तो हम इनको बोन मील, नीम की खली और काउडन वगैरह मिलाकर और इनको थोड़ा थोड़ा 2-2 3-3 टीस्पून देंगे। उसके बाद में अब हमने इनकी ग्रोथ के लिए बिल्कुल कुछ नहीं देना है, फास्फोरस वगैरह, अब हमने सिर्फ पोटासियम देनी है। तो कुछ प्लांटों में पोटास दे देंगे, कुछ में 0-52-34 दे देंगे, ताकि हमारी 2 महीने तक इन प्लांटों की अच्छी फ्लावरिंग होती रहे। अब ये बेबी adenium है, इनके अंदर भी काफ़ी फ्लावरिंग वगैरह शुरू हो गई है, बड्स वगैरह भी आ रहे हैं और ये मैंने सारे झुका के रख दिए हैं और बड़े अच्छे हो रहे हैं। कोई कोई प्लांट ये देखिए नीचे से कितनी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, नीचे से कली आ रहे हैं। इनको हमने असल में प्रून नहीं करा है। ये देखिए कुछ ट्री टाइप की हम बनाना चाह रहे हैं। ये सारे नीचे से भी कली आ गए हैं, इनको भी हमने नहीं छेड़ा है और प्लस ये ऊपर जाके हम इसकी ट्री बनाएंगे। इसमें भी देखिए बड्स आने लगे हैं। इन सब प्लांटों में अच्छी फ्लावरिंग होगी। अब हमने इसका क्या करेंगे कि इन पोटों से निकाल के हम फरवरी के अंदर इन पोटों से निकाल लेंगे और फिर हम लॉन्ग पोट जो होते हैं, लंबे गमले जो होते हैं, यानी छोटे साइज़ का ही होगा वो, ऐसे ही होगा 7-8 इंच का, उन गमलों में इनको हम रिपोर्ट करेंगे। यानी हमने इनका बोनसाई तो बनाना नहीं जो हम सेलो पोट में इसको लगाएं, इस वजह से हमने इसको लॉन्ग पोट में लगाना है और इसकी ट्री बनानी है। तो इसी वजह से हमने इसकी प्रूनिंग नहीं करी है। बहुत अच्छा प्लांट चल रहा है, ये देखिए।
और ये हमने 4-5 प्लांट इस तरीके के छोड़े हैं जिनकी हम ट्री बनाएंगे और उनकी हम प्रूनिंग वगैरह नहीं करा करेंगे। तो 1-2 साल तक नहीं करेंगे। जब बहुत ज़्यादा देखेंगे कि शेप बेशेप शक्ल हो रहा है तो हम ऊपर से पिंचिंग वगैरह कर दिया करेंगे। इस वजह से हमने इनको इस तरीके छोड़ा है। तो जितने भी ये प्लांट इस टाइप के हैं, इनके कोडेज भी काफ़ी तेज़ी से मोटे हो रहे हैं। ये देखिए, ये भी मिट्टी को बाहर निकाल लिया है। ये यहाँ से ये काफ़ी अच्छा मोटा, नीचे अंदर ज़्यादा मोटा है, ये मिट्टी को इसने फुला दिया है देखिए सारी, क्योंकि अंदर नीचे जड़ें काफ़ी मोटी हो रही हैं। तो इनकी रिपोर्टिंग बहुत ज़रूरी है। प्लास्टिक पोट में है ये, प्लास्टिक पोट जो है बहुत हैवी वाली प्लास्टिक है ये, तो इस वजह से ये तोड़ भी नहीं पा रहा है इसको, लेकिन अंदर रूट मोटे हो रहे हैं। ये मिट्टी को बाहर निकाल लिया है, सारी मिट्टी ये फूल गई है और ये बाहर को निकल रही है। तो इसके मतलब है कि इसके रूट काफ़ी मोटे हो रहे हैं। तो इसको हम मिट्टी के जो पोट आते हैं, लॉन्ग पोट, उनके अंदर हम इनको लगा देंगे। और ये कई प्लांट हैं, ये देखिए ये पड़े हुए हैं, ये हमने सब टेढ़े कर रख रखे हैं। इनकी सबकी हम ट्री बनाएंगे, ऊंचे गमले। इनको हम सेलो पोट में नहीं लगाएंगे, हमने इनका बोनसाई नहीं बनाना है। और ये हमारे इस साल के जो बेबी adenium है, ये देखिए रखे हुए हैं, तो इनको भी हमने झुका के वगैरह रख रखा है इस तरीके से। ये भी अच्छे हो रहे हैं, काफ़ी अच्छे हो रहे हैं। और कुछ अंदर रख रखे हैं और कुछ हमारा अभी एक गल भी गया, इसके अंदर था लगा हुआ। ये जो इसके अंदर 3 प्लांट लगे हुए थे, तो 3 में से एक जो था वो गल गया। असल में डीएपी वहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा पड़ गई। तो डीएपी हमारे पास जो है बहुत ही अच्छी क्वालिटी की डीएपी है और बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। अगर वो ज़रा भी एक्स्ट्रा हो जाती है तो फ़ौरन वहाँ से प्लांट को गला देती है। उस डीएपी ने मेरे 2-3 प्लांट गला दिए। उसको हमने अब बहुत कम मिकदार उसकी कर दी है, बस ज़्यादा से ज़्यादा हम 2 दाने उसमें डालते हैं, कोई भी प्लांट में डालेंगे, क्योंकि इसमें उसके करीब में असल में पहुंच गया बारिश की वजह से। जैसी बारिश पड़ी वो धुल के रूट में गया और वो उस प्लांट को उसने जला दिया रख के। और ये प्लांट भी बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है। देखिए ये हम इसको भी हमने टेढ़ा कर दिया है कि ताकि इसके अंदर पानी ठहरे ना। और ये हमारी इधर ब्रांचें लगी हुई हैं, इनके अंदर भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो ये देसी जो प्लांट होते हैं इनकी बड्स कम गिरते हैं, बस शर्त यही है कि इनको धूप न लगे। अब धूप लगेगी तो ये नहीं खिलेंगे। ये धूप इसे मौसम में भी खिल जाते हैं, बरसात के अंदर भी। अब ये देखिए ये 2 बड्स जो हैं ये बिल्कुल आज खिल जाएंगे अभी थोड़ी बहुत देर में, ये देखिए। तो साथियों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक और नए कंटेंट के साथ। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया, धन्यवाद।